ब्रह्मर्पणम ब्रह्म हविर ब्रह्मग्नो ब्रह्मणा हुतम ब्रह्मेव तेन गंतव्यम ब्रह्म कर्म समाधिना। नमस्कार मित्रों मित्रों ये जो श्लोक है भगवद गीता के चौथे अध्याय का चौबीसवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है ब्रह्मर्पणम ब्रह्म हविर, अर्थात ब्रह्म अर्पण करता है ब्रह्म को हविस। ब्रह्मग्नो ब्रह्मणा हुतम, अर्थात ब्रह्म अग्नि में ब्रह्म को चढ़ावा देता है। ब्रह्म एव तेन गंतव्यम, अर्थात ब्रह्म ही ब्रह्म तक जाने के लिए उसने ब्रह्म कर्म समाधिना, अर्थात ब्रह्म कर्म समाधि उपयोग की। तो श्री कृष्ण उचित कर्म के बारे में आगे समझाते हुए यहाँ पर भी मोक्ष के विचार से संबंध में ही अर्जुन से कहते हैं कि इस संसार में जो भी घटना घट रही है उसमें तुम ये समझो कि ब्रह्म ही ब्रह्म को हविस दे रहा है। हविस अर्थात जो यज्ञ में सामग्री चढ़ाई जाती है उसके, उसको जो है हविस कहा जाता है। तो ब्रह्म ही ब्रह्म को हविस दे रहा है, चढ़ावा दे रहा है, और ब्रह्म ही वास्तव में अग्नि में ब्रह्म को ही जो चढ़ावा है वो चढ़ाता है और अर्पण करता है। ब्रह्म ही वास्तव में ब्रह्म तक जाना चाहता है और उसके लिए ब्रह्म जो है वो ब्रह्म कर्म करके समाधि को प्राप्त करना चाह रहा है। तो इस प्रकार का विचार यहाँ पर श्री कृष्ण ने अर्जुन को दिया, जहाँ पर कि वो बोल रहे हैं कि जो भी कर्म हो रहा है वो ब्रह्म ही कर रहा है और वो जो कर्म है वो ब्रह्म ब्रह्म को प्राप्त करने के लिए ही कर रहा है। वो जो भी कुछ कर रहा है वो ब्रह्म को ही अर्पण कर रहा है, अर्थात ब्रह्म ही कर रहा है और ब्रह्म को ही अर्पण कर रहा है और ब्रह्म को ही प्राप्त करना चाहता है। तो जो भारतीय परंपरा है वहाँ पर ब्रह्म का विचार है जो कि संपूर्ण सत्य है, और इस संसार में जो भी कुछ है उसको आप नाम रूप दे सकते हैं, किंतु उसके पीछे का जो वास्तविक सत्य है वो वास्तव में ब्रह्म ही है। सब कुछ वास्तव में ब्रह्म से ही आया है और ब्रह्म में ही चला जाएगा। और पिछले श्लोक में हमने देखा कि जो ज्ञानी व्यक्ति होते हैं वो अपनी चेतना को ज्ञान में स्थित करते हैं और ये जो ज्ञान है वो वास्तव में संपूर्ण सत्य का ज्ञान है और संपूर्ण सत्य जो है वो वास्तव में ब्रह्म ही है। तो इस प्रकार से जो ज्ञानी व्यक्ति होते हैं वो वास्तव में अपनी चेतना को ब्रह्म से ही जोड़ते हैं, उसको ब्रह्म में ही स्थापित करते हैं। तो इस श्लोक के द्वारा हमें ये समझना चाहिए कि इस संसार में हो रही जो भी घटनाएं हैं उसे हमें वास्तव में ब्रह्म के संदर्भ में ही समझना चाहिए। तो जैसे आप किसी भी एक घटना का उदाहरण ले लीजिए, जैसे मान लीजिए कि एक वन में एक शेर जो है वो एक हिरण का भक्षण करता है। तो जब इस घटना को एक अज्ञानी व्यक्ति देखेगा तो वो उसे किसी भी कि, न किसी इकाई के नाम और रूप के संदर्भ में देखेगा। तो वो यहाँ पर देखेगा कि शेर ने एक बुरा कार्य किया कि उसने एक हिरण को मारा, और वो हिरण को देखेगा कि अरे बेचारा हिरण ये जो है ये शेर के द्वारा मारा गया। तो जो अज्ञानी व्यक्ति होगा वो इस प्रकार से इस घटना को एक बहुत ही दुखद या एक हिंसात्मक घटना के रूप में देखेगा और कहेगा कि यहाँ पर एक हिरण को बहुत ही हिंसात्मक रूप से मार दिया गया और उसका भक्षण जो है वो एक शेर ने कर लिया। किंतु जो ज्ञानी व्यक्ति होगा वो इसको ब्रह्म के संदर्भ में ही देखेगा और वो यहाँ पर जो होते हुए देखेगा वो ये है कि ब्रह्म ने ही वास्तव में ब्रह्म को खा लिया। तो अब वो उस रूप से जब यहाँ पे देखेगा तो वो अब इसको संपूर्ण सत्य के रूप में समझ सकता है। अपनी भावनाओं को बीच में ना डालकर वो वास्तव में देखेगा कि ये जो घटना हुई जहाँ पर कि शेर ने हिरण को खाया, वो वास्तव में इस ब्रह्मांड को संतुलन में रखने वाली ही एक घटना थी, क्योंकि यदि शेर हिरण को नहीं खाएगा तो हिरण जो है वो वास्तव में इस संसार में बढ़ते चले जाएंगे, और यदि हिरण हिरण बढ़ते चले जाएंगे तो वो जो वन में वनस्पति है उसका बहुत अधिक भक्षण करेंगे, जिसके कारण जो वन है वो नष्ट हो जाएगा और उस कारण से वन में रहने वाले सभी प्राणी जो हैं वो दुख झेलेंगे। वहीं पर यदि ऐसा होता है कि जो शेर है वो हिरण को बहुत अधिक खाने लगते हैं और हिरण जो है वो भागते नहीं हैं, तो उस स्थिति में होगा ये कि हिरण जब खाए जाएंगे तो वनस्पति जो है वो बढ़ती चली जाएगी, और वनस्पति यदि बढ़ती चली जाएगी तो फिर कुछ समय में वनस्पति पुरानी हो जाएगी और अग्नि जो है वो वास्तव में वन को जला देगी, और उस प्रकार से भी जो वन में रह रहे वाले प्राणी हैं वो दुख को प्राप्त करेंगे। तो इस प्रकार से जब एक ज्ञानी व्यक्ति इस स्थिति को देखेगा तो वो यहाँ पर यही देखता है कि ये जो घटना है ये वास्तव में इस पूरे ब्रह्मांड में जो संतुलन है उसे बनाए रखने वाली ही एक प्रक्रिया है, और इसमें ऐसा कोई हमें अपनी भावना डालने की आवश्यकता नहीं है कि अरे इसके साथ में वैसा हो गया, उसके साथ में वैसा हो गया, क्योंकि ये तो केवल नाम और रूप है। वास्तविकता में इनके पीछे जो सत्य है वो तो ब्रह्म ही है। तो इस प्रकार से जो ज्ञानी व्यक्ति होते हैं वो इस संपूर्ण ब्रह्मांड में होने वाली घटनाओं को ब्रह्म के संदर्भ में ही देखते हैं कि ब्रह्म ही है जो कि ब्रह्म के साथ में कुछ कर रहा है। सारी जो गतिविधियां हैं वो वास्तव में ब्रह्म ही कर रहा है। जो मूर्ख व्यक्ति होते हैं वो वास्तव में अपनी पहचान, अपने जो उसका अभिमान होता है या जो अहंकार होता है उसके साथ में जोड़ते हैं, और इस कारण से वो जो ये घटनाएं हैं उसमें इस प्रकार की भावनाएं जोड़ने लगते हैं और क्योंकि इस पूरे ब्रह्मांड में हर जो हर जो प्राणी है वो संपूर्णता को ढूंढ रहा है और वो संपूर्ण हो जाना चाहता है, सब वस्तुओं के नियंत्रण में होना चाहता है और अपनी अवस्था को पूर्ण रूप से अपने नियंत्रण में रखना चाहते हैं। तो इस कारण से जो जो अज्ञानी होते हैं वो सोचते हैं कि ये जो पूर्णता है ये वास्तव में मैं अपने दृष्टिकोण से देख रहा हूँ और इस कारण से वो धन, प्रसिद्धि या शक्ति में इस नियंत्रण को देखते हैं और इस प्रकार से वो सभी घटनाओं को उसी दृष्टिकोण से देखते हैं और वैसे ही मूल्यांकन करते हैं। किंतु जो ज्ञानी व्यक्ति होते हैं वो जानते हैं कि वास्तविकता में हम पूर्णता को ढूंढ रहे हैं और पूर्णता कभी भी नाम और रूप में मिल नहीं सकती। पूर्णता जो है वो इस नाम रूप के परे जो सत्य है, जो कि ब्रह्म है, केवल उसमें ही मिल सकती है। तो इस कारण से वो ब्रह्म में ही अपनी चेतना को अवस्थित करते हैं और जब कोई व्यक्ति ब्रह्म से अपनी पहचान जोड़ने लगता है तो वो सब कुछ हो जाता है। जब वो सब कुछ हो जाता है तो वो अनंत हो जाता है। जब वो अनंत हो जाता है तो वो असीमित हो जाता है और जब वो असीमित हो गया तभी वो पूर्ण होगा और तभी वो वास्तव में मुक्त होगा। तो इसीलिए ब्रह्म के साथ में जब व्यक्ति स्वयं की पहचान जोड़ता है तभी वास्तव में वो मोक्ष को प्राप्त करता है। तो यही बात है जो कि यहाँ पर श्री कृष्ण ने हमें बताई कि इस संपूर्ण ब्रह्मांड में हो रही जो भी घटनाएं हैं वो वास्तव में ब्रह्म ही कर रहा है और ब्रह्म की प्राप्ति के लिए ही कर रहा है। वास्तव में हम सब लोग जो हैं वो अपने वास्तविक स्वरूप ब्रह्म को भूल चुके हैं और इस कारण से स्वयं को अपूर्ण मानते हैं और इस भ्रम में रहते हैं और हम पूर्णता को खोज रहे हैं और उस पूर्णता को हम तभी खोजेंगे जब हम ब्रह्म को खोज पाएंगे। तो यही विचार है जो कि यहाँ पर इस श्लोक में हमें दिया गया। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्ते। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको अपने प्रियजनों के साथ में साझा करें और इस ज्ञान को और फैलाएं। यदि आपके पास कोई भी प्रश्न है तो मुझसे Instagram पर जुड़िए। वहाँ पर मैं हर शनिवार रात को एक लाइव Q and A session रखता हूँ और आप मुझसे वहाँ पर अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। जय श्री कृष्ण।